हेलो दोस्तों, आज ये पंद्रह इंच के जुगल जोड़ी का ड्रेस बनाए हुए हैं हम आप लोगों की डिमांड पे। देखिए काफ़ी खूबसूरत बना हुआ है। इनका पैजामा इस तरह का है और आगे तरफ़ से हम इस पर डोरी डाले हुए हैं पैजामा में इस तरीके से। साथ में इनका पोशाक देखिए इस तरीके का कुछ बना हुआ है और पगड़ी हम इस तरह से बनाए हुए हैं जिसमें पगड़ी हम पूरा उतारने की कोशिश किए हुए हैं। आइए हम एक एक करके इन पोशाकों को बनाते हैं। अगर हम एक साथ ही तीनों बनाएँगे तो आप लोगों काफ़ी लंबा वीडियो हो जाएगा, इसलिए हम अलग अलग बनाएँगे। किसी में पगड़ी बताएँगे आपको, किसी में पोशाक बताएँगे तो किसी में पजामा बतलाएँगे। इसके बाद फिर हम आप लोगों को राधा रानी का भी इनके सेट का ड्रेस बतलाएँगे। तो फिर चलिए आज हम इस ड्रेस में पगड़ी बनाएँगे। तो देखिए पगड़ी बनाने के लिए हम सबसे पहले इस तरह का लंबा पट्टी बना लेंगे। 101 फन चेन से 101 चेन लेकर हम इसमें लंबा पट्टी बना रखे हैं इस तरह का। तो इसमें हम छोटा सा रूप आपको बनाकर दिखाते हैं कि कैसे हम इसे बनाएंगे। जैसे कि हम यहाँ पे चेन ले लेंगे, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ और एक दस। दस ले लिए। आपको इसमें चेन ले, लेना है एक सौ एक, एक सौ एक चेन आप लेंगी। हम यहाँ पे दस चेन पे आप लोगों को बतला रहे हैं। फंदे लेंगे और इसे हम डबल क्रोशिया करना शुरू करेंगे इस तरह से। एक लाइन हम इस पीला कलर से करेंगे, फिर दूसरा लाइन हम दूसरा कलर से करेंगे। जो भी कलर आप बना रही हैं, जो दो कलर से बना रही हूँ। तो देखिए ये एक कलर हम एक कलर से हम इस तरह से बनाएं। अब हम दूसरा कलर यहाँ पे लगाएंगे, जोड़ेंगे दूसरा कलर हम।
देखिए यहाँ से हम जोड़ लेंगे दूसरा कलर और ठीक बगल से हम डबल क्रोशिया करना शुरू करेंगे। देखिए इस तरह से हम दूसरा कलर भी कर लिए। अब इस पे जैसा कि देख रही हैं आप तीन कलर है यहाँ पे, तो हम तीसरा कलर इससे बनाएंगे। इस तरह से इसे टाइट कर लेंगे, यहाँ दो चेन ले लेंगे और फिर पलट लेंगे। पलटने के बाद डबल क्रोशिया हम एक लाइन फिर इस कलर से बना लेंगे, तो हमारा यहाँ पे तीन कलर हो जाएगा। हमारी बहुत सारी बहनें जो एक हम पगड़ी बनाकर डाले हुए थे अपने चैनल पे, अभी भी है, काफ़ी आप लोगों ने उसे पसंद किया, पर उस पर हम इस तरह से छोटा सा रूप बनाकर दिखाए थे। इक्यावन या पचपन फंदे से हम उस पगड़ी को बनाए हुए थे, तो उसमें लोग समझ में नहीं आया कि यहाँ किस तरह बनाया हुआ है। तो देखिए इतना लंबा 101 फंदों का हम यहाँ पे आप लोगों को नहीं बता पाएंगे, काफ़ी लंबा हो जाता है और हम चाहते हैं कि छोटा वीडियो में ही आप लोगों को पूरी जानकारी दे दें, तो इसलिए यहाँ पे हम कुछ फंदों से इसे बनाना आप लोगों को बतला रहे हैं। अगर आप ध्यान से मेरी बात को सुनेंगी तो आप ज़रूर समझ जाएंगी। तो देखिए ये इस तरह से बनकर कंप्लीट हो गया। देखिए तो यहाँ पे हम मात्र दस फंदों से, दस या ग्यारह फंदों से यहाँ पे हम बनाए हुए हैं और जो इसे बनाया गया है ये बनाया गया है एक सौ एक फंदों से, तो एक सौ सॉरी चेन से। तो आप एक सौ एक चेन ले लें और जिस तरह से हम इसे तीन लाइन में बनाकर कंप्लीट किए उसी तरह से आप एक सौ एक चेन को तीन लाइन में बनाकर कंप्लीट कर लें। सबसे पहले हम इसे बना लेंगे। अब चलिए अब देखते हैं कि आगे और हमें क्या बनाना है। अब हम इसमें एक डोरी बनाएंगे। जो डोरी देखिए किस तरह से बनाया जाएगा। ये दो धागों को हम ले लेंगे और कुछ फंदों को कुछ लंबाई में इसे लेकर हम अलग कर लेंगे इस तरह, क्योंकि हमें थोड़ा सा लंबा चाहिए। जो डोरी हमें चाहिए थोड़ा सा यानी कि बड़ा चाहिए, जिसे हम गोल रूप देंगे। जैसे कि देखिए यहाँ पे गोल रूप इस ये पड़ा हुआ है, तो ये हम ये ना देकर हम दूसरे तरह से इस इसको बना रहे हैं इसे देने के लिए। तो चलिए इसे हम बनाते हैं।
गांठ लगाएँगे सबसे पहले, ये हो गया हमारा गांठ यहाँ पे। अब देखिए अब एक छोर जो हम इस छोर को रखे हुए हैं, जो अलग से हम कुछ करके बना के इस तरह रखे हुए हैं, इसे अलग करेंगे। और देखिए यहाँ हमें इस तरह से लेना है, ये इस तरह से लेंगे और यहाँ पे इस तरह निकालेंगे। फिर से हम अगला जो चलाएंगे, अगला जो हम लेंगे वो भी इस ढंग से लेंगे और ये इस तरह से मोड़ेंगे। फिर से देखिए ये, ये जो धाग ऊन है, ये जो है, इसे हम इस तरह से ऊन पे क्रोशिया पे लेंगे और ये जो उंगली में हम लपेटे हुए हैं इसे इस तरीके से इस तरफ से निकाल लेंगे। और अब हम ये और ये दोनों को हम एक साथ बुन लेंगे। देखिए इस तरीके से। तो बस इसी तरह करते चले जाएंगे, डोरी बनकर यहाँ पे कंप्लीट हो जाएगा। देखिए इस तरीके से। इसे हम थोड़ा सा खींचेंगे इस तरह, देखिए इस तरीके से। तो चलिए इस तरीके से बनाकर इसे कंप्लीट कर लेते हैं। तो देखिए इस तरह से हम इसे कुछ दूरी तक बनाकर कंप्लीट किए। ये देख रही हैं, कुछ लंबाई में बनाकर कंप्लीट किए। अब यहाँ हमें लास्ट कैसे करना है, देखिए ये हम कट कर लेंगे, ये रहने दिए हैं इसी पे। और सबसे पहले ये हम कट करेंगे, इसे हम यहाँ एक चेन लगा लेंगे। हमारा इतना बच जा रहा है, अगर नहीं बचता तो फिर हम इससे तोड़, इससे मतलब कि कट करते हैं हम सिलने के लिए। तो हम यहाँ पे कट कर लेते हैं क्योंकि ये हमारा बच जा रहा है, तो हम इसी से इसमें काम कर लेंगे। देखिए इस तरह से, ठीक है। अब इसमें हम सुई डालेंगे, सुई डालकर सबसे पहले चलिए इसे ही हम कंप्लीट करते हैं। तो हम कोई भी एक कलर ले लेंगे, उससे सी लेंगे। इस तरह से इसे हम, ये पीला जो कलर आप देख रही हैं इसे तो हमें हटाना पड़ेगा क्योंकि हम एक ही ऊन से सी सकते हैं, एक ही धागा से सी सकते हैं, दो धागा से हम नहीं सिएंगे। तो चलिए हम पीला वाला इस तरह देखिए दो गांठ लगा दिए हैं, बिल्कुल नहीं खुलेगा। पीला वाला कट कर लेते हैं, ये हम हटा लेते हैं।
और अब हम इससे सिलेंगे। देखिए सिलने का तरीका इसमें ये जो चोटी आपका गया है ये इस तरफ़ रहेगा। तो सबसे पहले हम इसे इस तरीके से सिलेंगे, यहाँ से यहाँ तक। देखिए ये हो गया। अब इसे फिर से हम ये इस तरह से ले लेंगे। देखिए अब इसे फिर यहाँ से लेंगे और इसमें डालेंगे सो गोल हमें इसे बनाना है। तो ये जो चोटी देख रही है ये किनारे रहेगा आपको। इस तरह से गोल इसे घुमाते हुए हम सिल लेंगे। हम एक एक चीज़ पहले इंतज़ाम करके रख लेते हैं, इसके बाद पगड़ी में हम इसे लगाएँगे। देखिए ये आपका सीधा तरफ़ से आ जाएगा, ये जो देख रही हैं सीधा तरफ़ से आ जाएगा। ये क्रोशिया की मदद से हम उस तरफ़ निकाल लेंगे। ये उल्टा हो जाएगा आपको जिधर से हम सिल रहे हैं। बनने के बाद ये पगड़ी काफ़ी आकर्षक लगता है। हल्के हल्के हाथों से सिलेंगे। अगर ज़्यादा टाइट कर दीजिएगा तो ये देखने में अच्छा नहीं लगेगा, तो हम इसे हल्की हल्की हाथों से सिएंगे। यानी कि जब हम इसे सिल रहे हैं इस तरह देखिए तो यहाँ पे हम टाइट नहीं करेंगे ज़्यादा, बिल्कुल हल्का सा, ताकि ये ढीला कुछ रहे। तो इसी तरह से गोल घुमाते हुए इसे चलिए हम सिल कर जितना भी है इसे कंप्लीट कर लेते हैं। देखिए सीधा में कुछ इस तरह का देखने में लग रहा है। आप चाहें तो इस तरफ़ से भी दे सकती हैं, ऐसा नहीं है कि ये दोनों तरफ़ से चल सकता है।
अब लगभग आपका ये लास्ट हो रहा है। अब तो यहाँ पे ऊन ये ख़त्म हो चुका है, तो हम दूसरा ऊन इस पे जोड़ लेते हैं और इसको सिलकर पूरा फिनिशिंग दे लेते हैं। देखिए ऊन हमारा यहाँ पे बिल्कुल लास्ट पे आ गया है, थोड़ा सा छोटा पड़ गया है, तो हम एक गांठ यहाँ पे दे लेते हैं किस तरह से। अब इसे हम अंदर की ओर निकाल, सॉरी ये तो इस तरफ है, ठीक है, ये इसे हमें बाहर की ओर नीचे की ओर लेना है। देखिए इस तरह से हो गया, इसे भी ले लेंगे, ये हो गया। अब ये इस तरह से मिलाकर यहाँ पे सिल लेंगे, इस तरीके से सिल लेंगे। एक आपका ये तैयार हो गया। चलिए इसे हम कंप्लीट कर लेते हैं। अब देखिए ये दोनों तो तैयार हो गया। अब हम तीसरा चोटी बनाएंगे। चोटी किस तरह से बनाना है ये हर कोई जानता है। हम कुछ लंबा हमें चोटी बनाना है, जो देखिए घुमाते हुए यहाँ से शुरू हुए, घुमाते हुए आपको यहाँ लास्ट आता है, तो कुछ लंबा हमें बनाना है चोटी। तो उसके लिए हम इस तरह से ऊन ले लेंगे। ऊन लेने के बाद ये दो हो गया हमारा। देखिए इस तरह से हम ऊन ले लेंगे।
कुछ दूरी तक, कुछ लंबा ये ले लिए। अब यहाँ से इसे इस तरह से मोड़ेंगे और यहाँ पे हम एक गांठ लगा लेंगे। ये हो गया, ठीक है। देखिए ये तीन तीन दोनों है, दोनों कलर देख रही हैं आप, तीन तीन है। तो हम इसी से यहाँ पे ये हो गया एक, ये हो गया दो और ये हो गया तीन। आप यहाँ पे चोटी इस तरीके से, जो सिंपल चोटी हम बनाते हैं, चोटी बनाकर इसे हम कंप्लीट कर लेंगे। तो चलिए चोटी बनाकर कंप्लीट कर लेते हैं, या तो फिर आप क्रोशिया से बुनना चाहती हैं तो क्रोशिया से भी आप बुन सकती हैं। हम यहाँ पे किसी भी तरह से अगर आप क्रोशिया से बुनना चाहती हैं, देखिए चोटी बनाकर एक आप कंप्लीट कर सकती हैं, दूसरा अगर क्रोशिया से चाहती हैं तो इसे हम सबसे पहले खोलेंगे। चोटी बनाने का तरीका सबों को पता है। क्रोशिया से अगर बनाना है तो फिर देखिए यहाँ पे हमें किस तरह से करना होगा। गांठ ही लगा लेते हैं एक बार ताकि ये खुले ना। ये हो गया। अब यहाँ से हम बुनते हैं इस तरीके से, देखिए। तो इस तरह से हम बुनते हुए इसे कंप्लीट कर लेंगे कुछ दूरी तक। इस तरह से देखिए इसे हम इतना लंबा में बनाकर रखे हुए हैं। लंबाई अब अगर ये ज़्यादा बड़ा हो गया तो हम इसे बीच में कट कर लेंगे, जब हमारा पुर जाएगा, जो बच जाएगा तो कट कर लेंगे हम। और यहाँ पे किनारे में हमें यहाँ देना है और भी इस तरह से गाढ़ा करते हुए, यानी दो चार छः पीस और देना है तो वो हम लास्ट में दे लेंगे। इसलिए भी हम फिनिशिंग दोनों तरफ में किसी तरफ भी नहीं डाले हैं। तो ये बनाकर हम रख लेंगे एक। चलिए तीन बन गया। अब चलिए अब हम बनाते हैं। सबसे पहले हम चेन लेंगे दस। जो कलगी है, कलगी हम बनाएंगे अब। इसके बाद हम सबों को सेट करेंगे, सेट करके पगड़ी का रूप देंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, एक एक ग्यारह ले लिए। अब देखिए अब ये एक दो दो छोड़कर तीसरा पे हुक को डालेंगे, दो डबल क्रोशिया, दो चेन, दो डबल क्रोशिया, ये कर लिए। थोड़ा सा इसमें मेहनत है, लेकिन बन जाने के बाद बहुत खूबसूरत लगता है। ये तो आप खुद देखेंगी जब बन जाएगा तो। फिर से यहाँ बीच में ये चेन से लेंगे हम और इसी तरह दो कर लेंगे, एक चेन से दो डबल क्रोशिया करेंगे। देखिए ये हो गया, तो ये हमारे पास हो गया एक और एक दो। अब फिर से हम एक बीच करते हैं, तीन चार पाँच छः, ठीक है, एक हम बीच करते हैं, एक बीच करते हुए बनाते हैं। ये हो गया, फिर से ये हो गया। अब फिर हम काफ़ी कम हो जाएगा, एक दो तीन चार पाँच छः, ठीक है, एक हम फिर जस्ट बगल से कर लेते हैं, दो चेन लेंगे और ये डबल क्रोशिया किए। फिर इसे छोड़कर हम यहाँ पे ले आते हैं और ये दो चेन लेंगे, डबल क्रोशिया करेंगे। फिर से एक लास्ट हम बनाएंगे। अब यहाँ, यहाँ पे हुक को डालेंगे और ये दो चेन लेंगे, फिर इसी स्थान से एक और डबल क्रोशिया करेंगे। देखिए इस तरह से, ये देखिए, तो यहाँ पे हम बनाए एक दो तीन चार पाँच छः, छः बना लिए हैं। अब फिर से हम दो चेन ले लेते हैं, तीन चेन ले लेंगे, पलट लेंगे। पलटने के बाद एक दो तीन, तीन चेन ले लिए। अब इसमें से देखिए हमें क्या करना है, एक डबल क्रोशिया, एक और डबल क्रोशिया करेंगे, दो डबल क्रोशिया हो गया। फिर से बीच में दो चेन लेंगे और फिर से यहाँ पे हम दो डबल क्रोशिया करेंगे, एक और एक दो, ये हो गया। फिर यहाँ पे हुक को डालेंगे, यहाँ से भी हम इसी तरह दो डबल क्रोशिया, दो चेन, दो डबल क्रोशिया, तो प्रत्येक में से हम इसी तरह बना लेंगे, दो डबल क्रोशिया, दो चेन, दो डबल क्रोशिया। देखिए इस तरह से बनाते हुए हम इस लाइन को यहाँ से यहाँ तक कंप्लीट कर लेते हैं। देखिए इस तरह से हम इस लाइन को कंप्लीट कर लिए। अब हम दूसरा कलर ऊन जोड़ेंगे यहाँ पे, क्योंकि ये तो हम दो कलर से बना रहे हैं। यहाँ पे जोड़ लेंगे किनारे से। अब देखिए अब हमें क्या करना है, तीन चेन लिए हम दो और लेंगे, पाँच हो गया। अब इसी स्थान से एक और डबल क्रोशिया कर लिए, ये हो गया।
अब देखिए, अब यहाँ पे लाएंगे हम इस स्थान पे, यहाँ भी हम एक और इसमें एक और ले लेंगे चेन, यहाँ पे एक डबल क्रोशिया कर लेंगे, ये कर लिए, इस तरह से हो गया। फिर से या फिर से यहाँ से देखिए, सॉरी यहाँ यहाँ पे हम कुछ गड़बड़ कर दिए, यहाँ से हम दो डबल क्रोशिया निकालेंगे, ये बिना चेन लिए हुए दो डबल क्रोशिया निकालेंगे। फिर फंदे लेंगे, फिर इस स्थान से दो डबल क्रोशिया निकालेंगे, एक और एक दो, ये हो गया। फिर चेन लेंगे, इस स्थान से दो डबल क्रोशिया निकालेंगे, एक दो, फिर से फंदे लेंगे, इस स्थान से भी दो डबल क्रोशिया, फिर से यहाँ से भी दो डबल क्रोशिया, प्रत्येक से दो दो डबल क्रोशिया करेंगे, एक दो, फिर इस स्थान से भी दो डबल क्रोशिया, एक दो, फिर से, यानी इसी तरह दो दो करते हुए हम इस लाइन को पूरा कंप्लीट कर लेंगे। तो इस तरह से देखिए हम यहाँ पे ये दो दो करते हुए पूरा कंप्लीट कर लिए। अब पीला कलर से हमें बुनना है, यहाँ पे पीला कलर लिया है, तीन चेन ले लिए, अब इसे पलट लेंगे। पलटने के बाद हमें देखिए क्या करना है, यहाँ से या आप यहाँ से ले सकती हैं, अगर साइड से नहीं लेना चाहती तो यहाँ से ले सकती हैं। यहाँ भी हमें डबल क्रोशिया का संख्या बढ़ाना है, एक दो और ये रहा तीन, तीन डबल क्रोशिया किए हम, ठीक है। अब फिर से हम यहाँ से तीन डबल क्रोशिया करेंगे। देखिए काफ़ी करीब हो जाता है क्योंकि हमें एक यहाँ से करना था, साइड हो जाता है, इसलिए हम यहाँ से किए बीच से। तो अब हमें यहाँ से तीन डबल क्रोशिया कर लेंगे, तीन, और साथ में एक चीज़ यहाँ पे हम बताना भूल गए, एक चेन ले लेंगे हम। फिर से देखिए यहाँ से, यहाँ से इस स्थान से फिर तीन डबल क्रोशिया करेंगे, एक दो तीन। अब एक चेन लेंगे, फिर इस स्थान से तीन डबल क्रोशिया। तो बस इसी चीज़ को करते हुए हमें इस लाइन को पूरा कंप्लीट कर लेना है। तो चलिए इसे भी कंप्लीट कर लेते हैं। देखिए ठीक इस तरह से तो देखिए इस तरह से ये लाइन तो कंप्लीट कर लिए हम पूरा बुनकर, इसे कंप्लीट कर लिए हैं। अब इस कलर से फिर ऊन यहाँ पे हम ऊपर की ओर कर लिए और यहाँ से हम दो दे लेंगे इस तरह से। दो डबल क्रोशिया हो गया, एक तीन चेन लिए, दो डबल क्रोशिया बनाए। अब ठीक इसके बीचों बीच यहाँ से यहाँ से हम फिर से तीन डबल क्रोशिया बनाएँगे। एक, दो, तीन, बीच में एक चेन लेंगे, फिर से इस स्थान से तीन डबल क्रोशिया। तो बस इसी चीज़ को करते हुए हम इस लाइन को भी कंप्लीट कर लेते हैं। देखिए इस तरीके से, इस तरह से देखिए ये लाइन भी हम बनाकर कंप्लीट किए। पहला चेन हम बनाए यहाँ, चेन के बाद ये पहला लाइन बनाए, फिर ये दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा। अब आगे देखिए हमें किस तरह से करना है। अब हम इस कलर को लेंगे, पीला कलर को लेंगे। अब हम इस तरीके से इसे टाइट कर लेंगे, ये खुलेगा नहीं। एक, दो, दो चेन ले लिए, तीन, और यहाँ पे एक हम डबल क्रोशिया इस तरीके से बना लिए। अब देखिए अब ये दो, दो के बीच से यहाँ पे हमें नहीं डालना है, यहाँ पे दो के बीच से यहाँ पे हम तीन डबल क्रोशिया बनाएंगे। एक, दो और ये रहा तीन। फिर देखिए ये तो स्टार्टिंग था, शुरू का था, इसलिए हम दो यहाँ पे लिए। अब हमें लेना है एक, दो, तीन, चार, यहाँ पे बनाना है, ये यहाँ पे लाकर एक, तीन डबल क्रोशिया बनाएंगे, दो, तीन, ये हो गया, ओह सॉरी सॉरी, तीन, तीन डबल क्रोशिया। अब फिर चार, एक, दो, तीन, चार, चार के बाद फिर यहाँ पे हुक को डालेंगे, ये एक सेकेंड, एक, दो, तीन, चार, यहाँ पे हुक को डालेंगे और तीन डबल क्रोशिया बनाएंगे, एक, दो और ये रहा तीन। फिर से चार के बाद तीन डबल क्रोशिया बनाए डालेंगे, यहाँ पे बनाएंगे, एक, दो, तीन, फिर से चार, चार के बाद यहाँ पे एक डब, तीन डबल क्रोशिया, एक, दो, तीन, ये हो गया तीन डबल क्रोशिया। फिर से चार के बाद यहाँ पे हुक को डालेंगे, फंदे लेते हुए तीन डबल क्रोशिया, एक, दो, तीन। अब यहाँ दो के बाद डालेंगे। तो हमारा लास्ट में भी दो था और दो हो गया और शुरू में भी दो, ये हो गया। देखिए इस तरह से ये इस ढंग से हो गया, ये इस ढंग से आ गया। अभी अब हम इस कलर से बनाएंगे, कलर यहाँ पे हमारा चेंज हो जाएगा। यहाँ पे हुक को लेंगे और इसमें हम एक डबल क्रोशिया सबसे पहले बना लिए इस तरीके से। अब देखिए अब हमें क्या करना है, फंदे लेंगे। फंदे लेने के बाद यहाँ से तीन डबल क्रोशिया बनाएंगे। ये जो तीन डबल क्रोशिया हम बना रखे हैं उसमें से एक डबल क्रोशिया देखिए बीचों बीच से यहाँ से बनाएंगे, यहाँ से बनाएंगे, तो हम एक जगह से तीन डबल क्रोशिया सबसे पहले बना लेते हैं। ये हो गया एक जगह से तीन डबल क्रोशिया। अब दूसरी जगह से भी तीन डबल क्रोशिया, एक, दो, तीन। अब फिर से यहाँ से भी तीन डबल क्रोशिया, एक, दो, तीन। फिर यहाँ से भी तीन डबल क्रोशिया, एक, दो, तीन। तो देखिए ये इस तरह से बनाते हुए हम इस लाइन को पूरा कंप्लीट कर लेते हैं। अब ले यहाँ से तीन डबल क्रोशिया बनाएंगे, एक, दो और ये रहा तीन। फिर से यहाँ से हम एक बार तीन डबल क्रोशिया, एक, दो, तीसरा में हम इसे मिला लेंगे इस तरीके से। तीन। अब ये ऊन को हम कट कर लेंगे। ये ऊन लास्ट हो गया हमारा इस कलर का ऊन से। एक ऊन से ही हम बीनेंगे क्योंकि ये काफ़ी इधर उधर हो जाता है। एक ऊन से बुनने में ज़्यादा अच्छा लगता है, दो ऊन का बुनिए तो दो कलर का तो थोड़ा सा दिक्कत होता है।
अब देखिए अब हम इसे ऊपर लाएंगे, एक दो तीन। अब ये हम लास्ट का बनाएंगे। देखिए जो हम लास्ट में यहाँ पे ये बनाए हुए हैं, ये चीज़ लास्ट का हम बनाएंगे। तो इसे किस तरह से बनाएंगे, तीन बनाए, इसके बाद यहाँ पे डालेंगे हुक को और ये इस तरह से बनाए। फिर इस हुक को ले जाएंगे दूसरे अलग चेन पे ले जाएंगे, यहाँ इस तरह। इसके बाद एक दो तीन चार ले लीजिए, फिर इसे इस तरीके से इसी स्थान पे, फिर इसे इसके ठीक बगल में यहाँ ले जाएंगे। देखिए एक यहाँ बंद किए, यहाँ ले गए। अब यहाँ पे चार फिर बना लेंगे, दो तीन चार, चार चेन बना लिए। अब देखिए चार चेन बनाने के बाद फिर इसी स्थान पे इसे हम डालकर बंद कर लेंगे। फिर से अगली चेन पे ले जाएंगे। ये हो गया अगली चेन। अब यहाँ भी चार बनाएंगे, तीन चार, फिर इसे यहाँ डालकर बंद कर लेंगे। फिर इसमें बगल का चेन में ले जाएंगे। तो देखिए इस तरह से बनाते हुए हम ये लास्ट लाइन को कंप्लीट कर लेते हैं। तो देखिए ये इस तरह से बनकर तैयार हुआ। हम यहाँ पे ऊन कट कर चुके हैं। देखिए धागे को हम इस तरफ ले आए हैं। इस तरह से ये कलगी तैयार हुआ कान्हा जी का, ठीक है। अब हम इसे रख देते हैं और ये जो है इसे हम लेते हैं। देखिए ये लेने के बाद जो आपका ये कान्हा जी का यानी जुगल जोड़ी में जो कान्हा जी हैं पंद्रह इंच के, उनका आप सिर का माप ले लें। और माप लेने के बाद अगर आप थोड़ा ढीला ही छोड़ेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, क्योंकि ये बालों पर से भी हम पहनाते हैं, तो हम थोड़ा सा ढीला छोड़ते हैं। देखिए इतना। अब यहाँ से हम सिलना शुरू करेंगे इसे। तो सिलेंगे हम इस तरीके से। इसे मात्र देखिए हम दो बार लपेटे हुए हैं इस तरीके से। यहाँ पे पगड़ी का रूप इसे हम लपेटते हुए, अगर सिर सिर में आप इसे पहनाते हैं तो लपेटते हुए आप पहनाते हैं, लेकिन हम चूँकि इसे बना रहे हैं सारा चीज़ को डालकर, इसलिए हम इसे इस तरीके से सिलना पड़ रहा है हमें। देखिए इसे लाएंगे अब हम यहाँ से, इसे इस तरीके से ले आएंगे। देखिए इस तरीके से ले आएंगे और हम इसे सिल लेंगे इस तरीके से लाकर यहाँ पे। तो चलिए इसे गोलाई में हम सिलकर सबसे पहले कंप्लीट करते हैं। देखिए इस तरफ अभी हमारा इस तरीके का है, बाद में इसे हम छोटा करेंगे।
एक और भी तरीका है दूसरे तरह का, जो पगड़ी बनाकर उसके बाद हम इस पे सब चीज़ को लगा सकते हैं, वो तरीका भी आप अप्लाई कर सकती हैं। लेकिन यहाँ जो आप पिक में है, पिक में इस तरह का पगड़ी बंधा हुआ है, तो हम सोचे इसी तरह का बना देते हैं। देखिए हमारा इस तरह से आ जाएगा, सामने की ओर इस तरीके से आ जाएगा। ये हो गया। ये देखिए ये सामने की ओर से ये चीज़ है सामने इस तरह से आएगा, यहाँ पे फेस आएगा कान्हा जी का, यहाँ पे फेस आएगा। तो ये देखिए हम इस तरह से सिले हुए हैं, ठीक है। अब देखिए अब हमें क्या करना है, इस चीज़ को यहाँ पे ला के हमें फिट करना है इस तरीके से। तो जब हम इस चीज़ को यहाँ पे फिट करेंगे तो हम थोड़ा सा इसे छोटा कर लेंगे। छोटा हम किस तरीके से करेंगे, अब हम यहाँ पे सबसे पहले गांठ लगाते हैं ताकि ये इस तरह से सेट रहे आपका। देखिए ये हो गया। अब इसे हम इस तरफ ले आते हैं, यहाँ भी हल्का सा हमें इस तरह से छोटा करना है। थोड़ा सा पगड़ी में मेहनत है, पर जब आपके कान्हा जी पहनेंगे तो काफ़ी अच्छा लगेगा। थोड़ा लंबा वीडियो ज़रूर बन रहा है, लेकिन अब हम इसे दो पार्ट में बनाते तो पहला तो क्या आप लोगों को पार्ट मिलता नहीं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डालने के बाद भी हमारी कुछ बहनें हैं जिन्हें मिलता नहीं है, इसलिए हम इसे एक ही पार्ट में बना रहे हैं।
देखिए इस तरीके से छोटा किए हम। देखिए अब ये इस तरीके से छोटा हो गया। अब यहाँ पे हम गांठ लगा लेते हैं एक। ये हो गया। देखिए अब ये ध्यान दीजिए कि ये सामने की ओर, यानी कि सामने फेस यहाँ रहेगा, ये ठीक सेंटर पे आपके आपका आएगा। तो इसे हमें लगाना है इस तरीके से। देखिए इस तरीके से। अब इस तरीके से हमें सिलना है इसे। तो हम यहाँ सबसे पहले यहाँ पे, यहाँ से हम सिलना शुरू करेंगे, क्योंकि हमारा इसी स्थान पे धागा भी है। पहले हम कच्चा सिलाई देंगे, बाद में हम सिलाई को मजबूत कर लेंगे। ये हो गया। अब देखिए अब हमें अब किस तरह से सीना है, सुई को हम इस तरफ निकाल लेते हैं। ये जो है इस भाग को हम इस तरह से यहाँ पे यहाँ पे सिलेंगे। देखिए यहाँ पे सिलेंगे इस तरह से, तो ये आपका बिल्कुल फिट आ जाएगा यहाँ पे। तो इसे सिलने के लिए हमें क्या करना है, या तो आप अंदर की ओर से सिए या आप बाहर की ओर सिए। मेरा हाथ इस तरफ से चलता है तो हम इस तरफ ले आते हैं सुई को। देखिए अब हम सिएंगे, सिल लेंगे इस तरफ से। तो इस तरफ से हमें सिलने में भी आसानी होगा। ये हो जाएगा इस ढंग से, ये यहाँ पे चला आएगा। बाद में इसमें हम सिलाई मजबूती से दे लेंगे। अभी सबसे पहले हम हल्का से यहाँ पे सिल रहे हैं।
देखिए ये इस तरह से आया। अब हम इसे पीछे की ओर ले जाते हैं। पीछे की ओर ले जाने के बाद देखिए हम यहाँ पे इस ढंग से हल्का हल्का हम इस ढंग से ले आएंगे। देखिए ये पीछे की ओर ले जाएंगे, ये हो गया। फिर से या आप इस तरह से ले आएंगे, ये हो गया। फिर से यहाँ पे, यानी बस हमें सिलाई यहाँ पे मजबूती से देना है और ऐसा देना है कि ये कलगी बिल्कुल फिट रहे। तो इस तरह से देखिए ये, ये आ गया इस तरीके से, ये आएगा सेंटर पे। अब देखिए अब इसे हम यहाँ हल्का सा यहाँ पे हम इसे सिल लेंगे मिलाते हुए। ये हो गया। अब ये जो हम बनाए हुए थे इसे हम यहाँ पे लगाएंगे। देखिए इसे यहाँ पे लगाएंगे तो ऐसा हम सिलेंगे कि यहाँ से सिलते हुए हम यहाँ तक सिल लें ताकि बिल्कुल फिट रहे। चलिए सबसे पहले हम ऊपर की ओर ले जाते हैं। देखिए अब हम इसे नीचे की ओर ले आए। अब हम यहाँ पे इसे सिल लेंगे।
इसे यहाँ पे मजबूती से सिल देंगे। चलिए अब हम इसे पीछे की ओर लाकर गांठ लगा लेते हैं। देखिए पीछे भी बिल्कुल पैक हो गया, कहीं भी आपको इसमें खुला नज़र नहीं आ रहा है। ये कट कर लेते हैं। अब इसमें हम धागा फिर से डाल लेते हैं। देखिए पीछे की ओर से है ये इस तरह का, ये आगे की ओर से इस तरह का। अब इसमें थोड़ा सा और कहीं कहीं काम बाकी है, तो चलिए सबसे पहले हम सुई में ऊन डाल लेते हैं। अब देखिए अब क्या है, ये इस तरह से हमारा बन गया। ये हमें लगाना है, इसे हमें हालांकि शुरू में ही लगाना चाहिए था, लेकिन कोई बात नहीं है, हम यहाँ से किनारे से निकाल लेंगे। देखिए सेंटर पे आएगा, ये बीच में आएगा, ये कान्हा जी का यहाँ पे बीचों बीच में आएगा। तो यहाँ हम इसे इस तरीके से पकड़ेंगे और यहाँ से यहाँ तक सिलाएगा, ये यहाँ से यहाँ तक सिलाएगा। इसके बाद ये कुछ दूरी तक नीचे लटकता रहेगा, जो कि उनके कंधे से नीचे की ओर हल्का सा कंधे पर ही समझिए जाएगा। तो ये इतना ठीक है, कंधे पे जाने के लिए इतना ठीक है। तो हम यहाँ से लेकर इसे सिलना शुरू करते हैं। देखिए यहाँ से ये नीचे की ओर इस तरह से लटकेगा। तो सुई धागा लेंगे सबसे पहले, यहाँ पे हम इस ढंग से सिल लें ताकि ये खुले ना। देखिए हो गया। अब हम चलिए इसे आगे बढ़ाते हुए सिलेंगे। देखिए इसे हमें सिलना है, ये ठीक इसके ऊपर से, ये इस पर से। आप कच्चा सिलाई दें पहले, ताकि अगर गलत कुछ हो भी जाए तो हम इसे खोल सकते हैं, खोल कर फिर से हम इसे सिल सकते हैं। देखिए ये इस तरह से आ रहा है, ये नीचे की ओर आएगा और ये यहाँ पे इस तरीके से थोड़ा सा ऊपर की ओर से जाते हुए इस तरफ मुड़ेगा। तो हम इसे इस तरीके से ले जाते हैं यहाँ तक। देखिए इस तरीके से ले जाएंगे, हल्का सा घुमाते हुए। इसे अगर हम पहले सिलते तो ये चीज़ थोड़ा सा इस तरीके से आ जाता यहाँ पे, लेकिन चलिए कोई बात नहीं। अब इसे हमें इस तरीके से देखिए सिलना है।
और अब हम सबसे पहले देखेंगे कहाँ हमें इसे किस तरफ लेना है। देखिए ये आएगा यहाँ पे, ठीक है बिल्कुल। तो यहाँ तक हम सिल लेते हैं, यहाँ तक सिल लेते हैं। जो बच जाएगा, ज़्यादा हो जाएगा, बच जाएगा, उससे हम कट कर लेंगे। इसलिए हम यहाँ पे नाप कर बिल्कुल नहीं बनाए हुए हैं। अब देखिए, अब हम इसे घुमाते हैं इस तरह से। अब ये देखिए सबसे पहले ये कि किस तरह से ये जाएगा। ये हो गया आपका यहाँ बीच का, तो ये आएगा इस तरीके से, इस तरीके से बिल्कुल गोल घूमते हुए आएगा। देखिए ये, फिर ये, अब इस तरह से आपको सिलना होगा यहाँ पे। ये हम एक बार में बतला दे रहे हैं किस ढंग से आएगा। ये हो गया, ये हो गया, ये, ये और हल्का सा ये ऊपर की ओर निकलेगा, तो वो बाद में हम देख लेंगे। पहले हम इसे सिल लेंगे अच्छी तरीके से। देखिए बीच में आएगा तो थोड़ा सा साइड में इसे सिलना है। तो इस तरीके से इसे आप यहाँ पे मिलाते हुए सिल लें। ये इस तरह से आएगा, या अगर आप एक बार और मोड़ती हैं तो ये देखिए काटने का ज़रूरत भी नहीं पड़ेगा ये, लेकिन ये आना चाहिए इस ढंग से, तो बिल्कुल ठीक आ जाएगा। ये ऊपर की ओर आना चाहिए। तो देखिए इस ढंग से इसे सिलकर कंप्लीट कर लें। तो चलिए हम इसे पहले सिलकर इस ढंग से कंप्लीट कर लेते हैं। इस तरह से देखिए ये पूरा बनकर यहाँ पे कंप्लीट हो गया। अब हम सिर्फ इस पे यहाँ थोड़ा सा इसे हम घना करेंगे। तो घना करने के लिए क्या करेंगे, हम अलग से यहाँ पे कुछ काट कर इस तरह डाल दिए हैं। डालने के बाद हम जो निकालेंगे वो सबों को एक साथ निकालेंगे। देखिए ये सबों को एक साथ निकाल दिए। अब जो अलग से है उसे हम इस तरह से टाइट करेंगे। देखिए इस तरह से टाइट हो गया, ये हो गया। अब यहाँ पे हम मिलाकर इन सबों को एक साथ मिलाकर कट कर लेंगे। ये हो गया। तो देखिए ये कान्हा जी का इस तरह से, यहाँ हम कुछ अलग ये चारों तरफ से इस तरह से करते हुए डाले हैं। देखिए अब ये जो आपके कान्हा जी पहनेंगे तो उनका सिर यहाँ पे रहेगा और ये चीज़ आ जाएगा यहाँ पे गले के पास, ये चीज़ इस तरह से आएगा।
तो ये तो हो गया आपको कि ये आप देखिए किस तरह हम घुमा घुमा कर इसे पहले बनाए, इसका बेस तैयार किए, ठीक है। तो आपका ये बना, ये देखिए ये इस तरह का काफ़ी प्यारा यहाँ पे सुंदर लगेगा देखने में। तो ये हो गया। लेकिन अगर आप पगड़ी का रूप दे के तब इसे बनाना चाहती हैं, पगड़ी का रूप देने के बाद आप इस पगड़ी को बनाना चाहती हैं, तो देखिए इस तरह से बनेगा। सबसे पहले जो हम पगड़ी बनाते हैं उसे हम पगड़ी के रूप में बना लेंगे। देखिए इस तरह से पीछे की ओर लाकर सिल लेंगे और इसके बाद फिर हम यहाँ पे देखिए हम एक कलर से इसमें डाले हुए हैं, तो देख लें आप कौन सा आपको पसंद है। इसके बाद हम इस पर सबसे पहले इसको बनाकर डालें, ये जो आप देख रही हैं सिलाई करते हुए सबसे पहले इसको बनाकर डालें। और इसमें ये चीज़ थोड़ा सा हम छोटा डाले हुए हैं क्योंकि ये पगड़ी भी थोड़ा छोटा हमें लग रहा है। इसके बाद ये चीज़ तो सेम बिल्कुल हम बनाए हैं, बनाने के बाद में इसे हम इस तरीके से बनाए। तो देखिए दो तरह से आपका पगड़ी यहाँ पे बनकर तैयार हुआ है। ये पगड़ी हम बनाने का तरीका अपने चैनल पे डाल चुके हैं। सिर्फ ये पगड़ी, ये जो तीन आप देख रही हैं, एक दो तीन, ये हम सिर्फ इस पे बताए हुए हैं। सिर्फ पगड़ी मिड़ने का तरीका जो होता है, मोड़ने का तरीका होता है, वो हम अपने एक चैनल पे बताए हुए हैं। और जो पिक था उसमें इस तरह का पगड़ी था, मुड़ा हुआ, इस तरह का घुमाया हुआ था, इसलिए हम इसे फिर आप लोगों को इस पे बताएं। तो दोनों में कोई अंतर नहीं है, बस थोड़ा सा यहाँ पे इस जगह पे अंतर नज़र आता है। बाकी ये थोड़ा छोटा बनता है, ये थोड़ा सा बड़ा बन जाता है। तो इस तरह से ये पगड़ी बनकर तैयार होता है। उम्मीद करते हैं कि आप लोगों को ये अच्छा लगा होगा। चलिए फिर मिलते हैं अगले वीडियो में राधा रानी का ड्रेस के साथ।